Hello and welcome to TV का पटाखा। वेल दोस्तों, आपको बता दें कि ekta kapoor एक आइकॉनिक शो को शुरू करने वाली हैं। ekta kapoor टेलीविज़न इंडस्ट्री की जानी मानी प्रोड्यूसर है, जिन्होंने कई सारे सीरियल दिए, जिनमें अक्सर सास बहू की तनातनी देखी गई है। लेकिन हमेशा ही अपनी यूनिक कहानी और कॉन्सेप्ट के लिए मशहूर ekta kapoor लेकर आ रही हैं एक बहुत ही ज़्यादा आइकॉनिक शो, जो कि एक Supernatural फेरी टेल पर आधारित है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि इस शो का नाम होगा ब्यूटी एंड द बीस्ट। यह एक फेरी टेल की कहानी है। काफ़ी समय से ekta kapoor अपने upcoming शो के लिए एक हीरो की तलाश कर रही थी और लगातार इंडस्ट्री के बड़े-बड़े हैंडसम और टैलेंटेड एक्टर्स का नाम इस शो में मेल लीड एक्टर के तौर पर सामने आ रहा था। लेकिन आखिरकार ekta kapoor की तलाश मोहसिन खान पर आकर ख़त्म हुई थी। वही मोहसिन खान जो स्टार प्लस के सुपरहिट सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है में कार्तिक गोयनका का किरदार निभाते थे। लेकिन दोस्तों, खबर हाल ही में एक और अपडेट के साथ निकलकर सामने आई है कि ekta kapoor ने अपना मन बदल लिया है। किसी वजह से उन्होंने अपने शो से मेल एक्टर को रिप्लेस कर दिया, यानी कि अब मोहसिन खान नज़र नहीं आएंगे beauty and the beast supernatural fairy tale show में, बल्कि उनकी जगह आपको दिखाई देंगे खुशल टंडन। जी हाँ दोस्तों, खुशल टंडन काफ़ी समय से सुर्खियां बटोर रहे हैं कि उन्होंने मोहसिन खान को ब्यूटी एंड द बीस्ट में रिप्लेस कर दिया है। मोहसिन खान के रिप्लेसमेंट पर काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा हुआ है, क्योंकि उन्हें कार्तिक गोयनका के किरदार में सारी की सारी ऑडियंस ने बहुत ज़्यादा पसंद किया था और वो कार्तिक को यानी कि मोहसिन खान को एक बार फिर से एक इसी तरह के इंटरेस्टिंग Supernatural Show में एक मेल किरदार में देखना चाहते थे। खबर है कि ekta kapoor अपने ही जान पहचान के और अपने ही प्रीवियस एक्टर्स को ही अपने न्यू शो में लेना चाहती थी, क्योंकि वो उन पर ज़्यादा भरोसा करती हैं। ऐसे में ऑडियंस उनसे नाराज़ भी है तो कोई खुशल टंडन को वापस से स्क्रीन पर देखने के लिए एक्साइटेड भी है। आप क्या कहेंगे? हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।